पर देख रहे हैं कितना अद्भुत यहाँ पर रास कर रहे हैं। ये चबूतरा ही पूरा।
अरे हमारे बालक कहाँ गए? इतने इतने से बालक है, छोटे छोटे से बालक है, ये बालक कहाँ गए? सबने महाप्रभु और स्वामी हरदास जी, हमारे बालक वापस दो। ए महाप्रभु जी, हमारा बालक क्या गया? हमारा बालक बच्चा।
अभी हम आ चुके हैं चंपकलता जी के अद्भुत दर्शन करने के लिए और ये यात्रा अभी करहेला गांव में आ चुकी है। तो यहाँ आज आप इस मंदिर के बारे में विशेष जानकारी।
गोवर्धन नाथ की। ए छोरियो आ जाओ, चलो ले थोड़ी सी लीला पी जाओ, फ्री की लीला पी जाओ थोड़ी सी। तो देखो ये चंपकलता को गांव, या को चंपकलता झूला को ठिकानो कंगन बिहारी कंगन कुंड। और देखो जो सामड़ो ठाकुर जी द्वारका चला गया, ब्रज में रास बंद थई गया। तो 550 बरस पहले महाप्रभु जी के काल में, स्वामी हरदास जी के काल में यहाँ पे बाबा जी हुआ, बाबा घमंडी दास। बाबा जी नु नाम घमंडी दास, बाबा घमंडी दास। बाबा घमंडी दास को राधा रानी और ठाकुर जी ने स्वप्न दर्शन दियो कि देख हमारो रास बंद है गो है, दोबारा ते रास की उत्पत्ति करनी है। तो रास की उत्पत्ति करनी है तो देख आकाश से एक दिन दो मुकुट आएंगे, मुकुट आएंगे आकाश में से। तो तुमको सब पूरे ब्रजवासिन को इकट्ठो कर ले। तिथि बताई कि या तारीख में या दिन आकाश में ते दो मुकुट आएंगे। तो संसार सब ब्रजवासी भेगा हुए। स्वामी हरदास जी और महाप्रभु वल्लभाचार्य जी को बुलाया गया, एक पुष्टि मार्ग और एक मर्यादा मार्ग, सबको बुलाया गया। और यहाँ पे सभा हुई, सभा हुई, सब वैष्णव बैठे थे। तो आकाश में आते दो मुकुट आए, दो मुकुट आए आकाश में थे, जैसे कही थी बाबा जी ने, मुकुट आए दे माँ चालू है, संसार देख रहो है। तो देख आकाश में ते मुकुट आए और एक मुकुट स्वामी हरदास जी की गोद में आया, एक महाप्रभु वल्लभाचार्य जी की गोद में आया। एक मर्यादा मार्गी है और एक पुष्टि मार्गी है। दोनों मुकुट में बस दिशानुभेद से और कोई भेद नहीं, दोनों एक सा मुकुट है।
दोनों संतों की गोद में मुकुट आए और सब ब्रजवासिन को लेके और सब ब्रजवासी यहाँ से मथुरा के विश्राम घाट गए और विश्राम घाट पे चौबाओं के बालकों को बुलाया गया और उनको कृष्ण बलराम बनाया गया। कृष्ण बलराम बनायो और रास की सबको रास को भेष बनायो और विश्राम घाट के चौक में वो महारास हुआ, महारास हुआ। महारास करते करते वो सारे जो बालक थे 5-5 6-6 बरस के थे और वो सारे बालक यमुना जी में प्रविष्ट થઈ ગયા, आलोप થઈ गए। बता रास करते हुए बालक विलीन થઈ गए यमुना जी में। ए सब जो रास देख रहे चौबा, एकदम से ध्यान भंग हुआ। अरे हमारे बालक कहाँ गए? इतने इतने से बालक है, छोटे छोटे से बालक है, ये बालक कहाँ गए? सबने महाप्रभु और स्वामी हरदास जी, हमारे बालक वापस दो। ए महाप्रभु जी, हमारा बालक क्या गया? हमारा बालक बच्चा हो वापस दो। वापस मांगे तो बोले ये तो ठाकुर जी ना रूप था, ये तो बदा लीला में प्रवेश થઈ गया। अरे ऐसे कैसे मान ले, वो तो संत लोग लीला में प्रवेश करे छे, ये तो बालक था। बोले वे सब भगवान थे। बोले कैसे माने तुम्हारी बात? तो महाप्रभु वल्लभाचार्य और स्वामी हरदास जी ने अपनी मंत्र शक्ति थे सबको हाथ से इशारों की और यमुना जी में, और यमुना जी के अंदर वो सारे बालक रास करते हुए जो भाई वो सब कहाँ थे? वो सब यमुना जी के भीतर रास कर रहे विश्राम घाट पे। ए सामड़ो, बाद इनके बाद थे हमारे चौबाओं का बालक कभी भी मुकुट को धारण नहीं करता है। कृष्ण का मुकुट रामलीला करते हैं चौबा लोग, लेकिन रासलीला नहीं करते। वो मुकुट को लेके घमंडी दास के साथ देखो या करेला गांव में आई। कहे रास की उत्पत्ति तुमने देखो, ठाकुर जी को नाम रास बिहारी, राधा रास बिहारी, चंपक लता जो है लता स्वरूप है, तो बहुत बनी बनी थी। ये तो अब नयो बनायो निर्माण। पुरानी बात देखो, ये झूला 6000 बरस पुरानो। तो भैया बाद इनके बाद कबू चौबा को बालक मुकुट धारण नहीं करे, रामलीला करे। तो बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की, ये बोलो जमुना मैया की। मुकुट को दर्शन गांव में मिलेगा, गांव में मुकुट है। तो बोलो जमुना मैया की।
तो ये आप यहाँ पर देख रहे हैं कितना अद्भुत यहाँ पर रास कर रहे हैं। ये चबूतरा ही पूरा इसी तरीके से।
तो यहाँ पर कराते हैं आपको। तो ये रास बिहारी जी के बहुत ही अद्भुत दर्शन, श्री चंपक लता जी जो राधा जी की सखी हैं। और यहाँ पर आप देखते हैं, जय हो जय हो जय हो, कितना दूर। तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम कंगन कुंड की तरफ और कंगन कुंड के कराते हैं आपको अद्भुत दर्शन। तो जैसे ही हम इस मंदिर प्रांगण से बाहर निकलते हैं तो यहाँ आप देखेंगे तो इस मंदिर की संपूर्ण जानकारी यहाँ पर लिखी हुई है। ये देखें, ये Braj 84 कोस प्रदेश गोलोक धाम से अवतीर्ण, ये देखें आप, ये काफ़ी बड़ी इसकी यहाँ पर महिमा लिखी हुई है। आप चाहें तो वीडियो को पुश करके आप यहाँ पर इस कथा को पढ़ सकते हैं। तो इसको हम और पास से आपको दिखा देते हैं एक बार, ये देखें आप। तो आप इस कथा में संपूर्ण जानकारी यहाँ पर है, जिसको आप पुश कर करके पढ़ भी सकते हैं। तो अब हम चलते हैं, आपको कराते हैं कंगन कुंड के दर्शन। ये मंदिर का जो प्रांगण है ये काफ़ी बड़ा है और अपने आप में भी बहुत ही अद्भुत है। यहाँ के दर्शन हमने पहले आपको कराए हैं और आपको उसका वीडियो हमारे ही चैनल पर मिल जाएगा, जिसमें यहाँ के जो पुजारी जी हैं उनकी संपूर्ण जानकारी हमने आपको दी है। तो बढ़ते हैं आगे की तरफ और कराते हैं आपको यहाँ पर कृष्ण कुंड, कंगन कुंड और यहाँ पर जो झूला है उसके दर्शन। ये काफ़ी बड़ा कुंड है जिसके आप यहाँ पर दर्शन कर रहे हैं और यहाँ पर झूला है, ये झूले के दर्शन आप यहाँ पर कर रहे हो। और ये पूरा करहेला गांव काफ़ी बड़ा गांव है ये। तो आपने ये वीडियो हमारा अंत तक देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में Braj 84 कोस की जय राधे राधे लिखकर जरूर भेजें, जिससे आपको भी ऐसा न लगे कि आप श्री कृष्ण जी को प्रेम नहीं करते हैं।